नमस्कार दोस्तों, यूपी पीईटी का भर्ती परीक्षा परिणाम घोषित हो गया है। अब आप लोगों के मन में एक ही क्वेश्चन आ रहा है कि कितने नंबर पे हमें, कितने नंबर पे हमें बैठने का मौका मिलेगा लेखपाल की भर्ती में। तो दोस्तों इसके बारे में चर्चा करेंगे। जो लोग चैनल पे नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और हमेशा की तरह दोस्तों एक एक डाउट्स दूर होंगे इस चैनल के माध्यम से, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से बच्चों की फीलिंग्स और उनके कमेंट्स को रीड किया जाता है, उसके बाद एक प्रॉपर वीडियो बनाया जाता है। तो वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, तो प्लीज़ यार आप वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए दोस्तों, मैं एक लोग एक यहाँ पर स्टूडेंट है, उसका मैंने यहाँ पर स्कोर लिया है। मैंने इनका प्राइवेसी के लिए बहुत सारी चीज़ें हाइड कर दी है। इनका स्कोर कितना बन रहा है? 68.25। नॉर्मलाइज स्कोर कितना बन रहा है? 69.29। और यहाँ पर दोस्तों इनका परसेंटलाइज स्कोर क्या है? परसेंटलाइज मतलब 93.27। चलिए सबसे पहले मैं परसेंटलाइज को आपको समझाता हूँ, उसके बाद मैं बता दूंगा कितने नंबर अगर आपके हैं तो सिलेक्शन आपका वहाँ क्या कहते हैं मुख्य परीक्षा में बैठ सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले परसेंटलाइज को जानते हैं। परसेंटलाइज दोस्तों ये होता है कि जिन जिनका जितना भी परसेंटलाइज हाई रहेगा उतना ही दोस्तों उनको बेनिफिट रहेगा। मान के चलिए अगर आपका परसेंटलाइज मार्क 98 बन रहा है, 98 बन रहा है तो इसका मतलब है कि आपने अट्ठानवे जितने बच्चे बैठे थे, जितने बच्चे परीक्षा में बैठे थे उनका अट्ठानवे परसेंट बच्चों को आपने पीछे छोड़कर टॉप टू परसेंट में आए हैं। ध्यान देना, टॉप टू परसेंट में अपना नाम बनाया है और अट्ठानवे परसेंट बच्चे आपके पीछे हैं। सोलह लाख में अट्ठानवे परसेंट आपके बच्चे पीछे हैं और टू परसेंट में आपका नाम है। तो ऐसे ही इनका कितना है? 93.27। कहने का मतलब ये टॉप सेवन में है, ठीक है, टॉप सेवन परसेंट में है और नाइन्टी थ्री परसेंट बच्चे इनके पीछे हैं। तो दोस्तों इनका जो है लेखपाल भर्ती में बैठने का चांस है, ठीक है, क्योंकि आप निकालेंगे तो यहाँ पर लगभग दस परसेंट निकालेंगे तो एक लाख साठ हज़ार जितनी भी वैकेंसी आती है एक लाख साठ हज़ार हो जाएंगे, तो एक लाख बीस हज़ार बच्चों को मौका मिलेगा। तो इनका सात परसेंट में नाम आ रहा है, तो इनका इनका बैठने का पूरा चांस है लेखपाल भर्ती परीक्षा में। तो जिनका भी 68 से 69 नंबर आ रहा है उनको 100 परसेंट लेखपाल की मुख्य परीक्षा में बैठने को मौका मिलेगा। और इसी तरह जिसका 90 परसेंट भी है उनको भी बैठने का मौका मिलेगा, क्योंकि कई सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जो जिनका ट्रिपल सी कंप्लीट नहीं है। बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जो हाई स्कूल करके फॉर्म को केवल वैसे फिलअप कर दिए थे, कहीं सिलेक्शन हो गया। तो आप लोग डरिए नहीं, जिसका परसेंटलाइज अगर 85 भी है, 85 भी है तब भी उनको मौका मिलेगा परीक्षा में बैठने का। इस बात को ध्यान देना, 85 परसेंट वालों को भी मिलेगा परसेंटाइज जिसका मार्क्स बन रहा है, यानी कि 67 से 66 से 68 तक वालों को मौका मिलेगा। आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आई होगी, आप लोगों के सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर डाउट्स ना क्लियर हो तो प्लीज़ मेरे को कमेंट सेक्शन बता देना, मैं हर एक का मार्क्स पे बता दूंगा कि आपका सिलेक्शन है कि नहीं। जय हिंद, जय भारत।